नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में वृद्धा, विधवा, दिव्यांग पेंशन हर महीने की पाँच तारीख तक मिलेगा। Jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने सामाजिक सुरक्षा योजना के तहत सभी वृद्धों, विधवाओं, दिव्यांगों आदि को प्रत्येक माह की पाँच तारीख तक हर हाल में पेंशन उपलब्ध कराने को कहा है। साथ ही पेंशन राशि क्रेडिट होने की सूचना लाभुकों को एसएमएस के माध्यम से देने को कहा है। मुख्यमंत्री ने मंगलवार को महिला एवं बाल विकास विभाग की समीक्षा बैठक में ये निर्देश पदाधिकारियों को दिए। बता दें, मुख्यमंत्री ने कहा कि पंचायती राज अधिनियम और पेशा एक्ट के तहत सभी पंचायतों में एक सब कमेटी गठित की जाए, जिसमें मानकी मुखिया, प्रधान आदि अन्य परंपरागत नेतृत्वकर्ताओं को शामिल किया जाए। Jharkhand में 20 अप्रैल से मौसम का मिजाज बदलने की संभावना है। बताया जा रहा है कि 20 और 21 अप्रैल को राज्य के उत्तर पूर्वी और उससे लगे निकटवर्ती मध्य भागों में कहीं-कहीं हल्के से मध्य दर्ज की बारिश हो सकती है। इस दौरान गर्जन और वज्रपात भी हो सकता है। 20 से 22 अप्रैल तक हवा की गति सामान्य से अधिक रह सकती है। हवा की गति 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटा रहने का अनुमान है। वहीं 22 अप्रैल को राज्य के दक्षिणी, पूर्वी तथा निकटवर्ती मध्य भाग में कहीं-कहीं हल्के से मध्य दर्ज का गर्जन और वज्रपात की आशंका है। बन्ना गुप्ता और सरजू राय में सीधी भिड़ंत। कोरोना प्रोत्साहन राशि लेने का प्रयास करने के आरोप में घिरे स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने अब विधायक सरजू राय के विरुद्ध कानून का सहारा लिया है। उन्होंने अपने अधिवक्ता के माध्यम से राय को नोटिस भेजकर तीन दिनों के भीतर माफी मांगने को कहा। नोटिस में कहा गया है कि सरजू राय द्वारा विभिन्न अखबारों व अन्य मीडिया में उनके विरुद्ध गलत आरोप लगाए जाने से मंत्री की छवि धूमिल हुई। इधर इस पर पलटवार करते हुए विधायक सरजू राय ने चुनौती दी है कि बन्ना गुप्ता में साहस है तो वे मुकदमा करे, मैं मुकदमे की प्रतीक्षा करूंगा। देवघर रोपवे दुर्घटना की जांच के लिए समिति गठित। राज्य सरकार की पर्यटन, कला, संस्कृति, खेलकूद व युवा कार्य विभाग ने देवघर के त्रिकूट पर्वत पर रोपवे दुर्घटना की जांच के लिए उच्च स्तरीय समिति का गठन किया है। जांच समिति में वित्त विभाग के प्रधान सचिव अजय कुमार सिंह को अध्यक्ष बनाया गया है। इस समिति में तीन सदस्य हैं, जिसमें पर्यटन, कला, संस्कृति, खेलकूद व युवा कार्य विभाग के सचिव Amitabh Kaushal, national highway and infrastructure development corporation के नामित प्रतिनिधि तथा आईएसएम धनबाद के नामित प्रतिनिधि भी शामिल किए गए हैं।
राष्ट्रीय कुश्ती में हरियाणा तीन वर्ग में चैंपियन बना। Ranchi के खेल गांव स्थित शहीद गणपत राय स्टेडियम में होटवार में आयोजित राष्ट्रीय अंडर सत्रह सब जूनियर और सीनियर फेडरेशन कप कुश्ती प्रतियोगिता मंगलवार को संपन्न हो गई। पाँच दिन तक चली इस प्रतियोगिता में हरियाणा की टीम ने तीन वर्ग में टीम चैंपियनशिप हासिल की है। वहीं दूसरी ओर दो वर्गों में एसएससीबी और एक वर्ग में दिल्ली की टीम विजेता बनी है। Jharkhand के सभी जिलों में आयोजित होने वाला प्रखंड स्वास्थ्य मेला स्थगित। राज्य के स्वास्थ्य, चिकित्सा, शिक्षा एवं परिवार कल्याण विभाग के अपर सचिव आलोक त्रिवेदी ने सभी जिलों में 18 से 22 अप्रैल तक चलने वाले राज्य स्तरीय प्रखंड स्वास्थ्य मेला को तत्काल प्रभाव से स्थगित कर दिया है। इस संबंध में अपर सचिव ने राज्य के सभी उपायुक्तों को पत्र लिखा है। अपर सचिव ने अपने संदेश में बताया है कि राज्य निर्वाचन आयोग ने राज्य भर में कुल चार चरणों में त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव संपन्न कराने की घोषणा कर दी है। इस चुनाव के परिणामों के लिए आगामी 31 मई को मतगणना भी होनी है। उन्होंने बताया कि राज्य निर्वाचन आयोग द्वारा प्रदत्त शर्तों के बाद ऐसा प्रतीत होता है कि प्रखंड स्तरीय स्वास्थ्य मेला में अप्रत्याशित रूप से अधिक संख्या में लोगों के एकत्रित होने की संभावना है। Ranchi खूंटी बाल बंदियों में हुई मारपीट में उन्नीस पर केस दर्ज। Ranchi के डुमरदगा स्थित बाल संप्रेषण गृह में दो गुटों के बीच हुई मारपीट के मामले में उन्नीस बाल बंदियों के खिलाफ सदर थाना में प्राथमिकी दर्ज की गई है। बाल संप्रेषण गृह के वरीय गृहपति की ओर से प्राथमिकी दर्ज की गई है। वहीं घटना के बाद बाल संप्रेषण गृह प्रशासन की ओर से सर्च अभियान चलाया गया। इस दौरान चार बाल बंदियों के पास से मोबाइल भी बरामद किया गया है। देवघर के श्रावणी मेले में धक्का मुक्की से मिलेगी निजात। श्रावणी मेला में आए कंवरियों को सुलभ जलार्पण कराने के लिए बाबा मंदिर प्रशासन लगातार व्यवस्था को बेहतर करने में लगा है। मेले में इस बार शीघ्र दर्शनम के तहत जलार्पण करने की व्यवस्था में पूरी तरह से बदलाव दिखेगा। इसकी जानकारी सोमवार को बाबा मंदिर की विधि व्यवस्था का जायजा लेने आए डीसी मंजूनाथ भजंत्री ने दी। डीसी ने बताया, शीघ्र दर्शनम ब्रिज को श्रावणी मेले से पहले टी जंक्शन से अलग कर दिया जाएगा। इससे भक्तों को कतार में धक्का मुक्की की शिकायत से भी निजात मिलेगा। बाबूलाल मरांडी ने मृतक अर्जुन साव के परिजनों से की मुलाकात। Kodarma के सपही में मृतक अर्जुन साव के परिजनों से बाबूलाल मरांडी ने मुलाकात की। इस दौरान श्री मरांडी ने कहा कि पुलिस पिटाई से मौत की यह घटना काफ़ी दुर्भाग्यपूर्ण है। कायदे से अब तक आरोपी पुलिस वालों की गिरफ्तारी हो जानी चाहिए थी। साथ ही धारा 302 के तहत उन पर केस भी चलना चाहिए। पुलिस विभाग द्वारा आरोपी पुलिसकर्मियों को केवल सस्पेंड किया गया। कहा कि राज्य में कानून व्यवस्था ध्वस्त हो गई है, विकास कार्य ठप पड़ गया है।
नेतरहाट फील्ड फायरिंग रेंज रद्द करने की मांग 21 अप्रैल से पदयात्रा। नेतरहाट फील्ड फायरिंग रेंज रद्द कराने के लिए केंद्रीय जनसंघर्ष समिति लातेहार एवं गुमला ने 21 अप्रैल से टुटुआ पानी गुमला से 25 अप्रैल तक Ranchi स्थित राजभवन तक पदयात्रा करने का निर्णय लिया है। बता दें 21 अप्रैल को पदयात्रा सुबह सात बजे से शुरू होगी, जो 25 अप्रैल को राजभवन के समक्ष धरना दिया जाएगा और राज्यपाल को ज्ञापन दिया जाएगा। लोहरदगा के हिरही हिंसक झड़प मामले में शांति समिति की बैठक। लोहरदगा जिला पुलिस प्रशासन की ओर से शांति समिति की बैठक की गई, जिसमें बैठक में दोनों संगठनों के लोगों को संबोधित करते हुए डीसी बाघमारे प्रसाद कृष्ण ने कहा कि रामनवमी के दिन जो घटना घटित हुई, इससे लोहरदगा जिला की छवि को नुकसान पहुंचा है। इस घटना से सबक लेते हुए सभी को अपना दायित्व बखूबी निभाना है। उन्होंने कहा कि दोनों समुदाय के लोगों को शांति व्यवस्था बहाल करने के लिए संयुक्त रूप से आगे आना होगा। दोनों समुदाय एक दूसरे के पर्व त्यौहार में शामिल होते हुए एक दूसरे का सहयोग करें। Jharkhand के किसान खेतों में करेंगे नैनो यूरिया का प्रयोग। Jharkhand के पूर्वी सिंहभूम समेत सभी जिला के खेतों में पहली बार नैनो यूरिया का प्रयोग किया जाएगा। अब तक खेतों में दानेदार यूरिया का इस्तेमाल होता था। बता दें, इस बार लिक्विड यूरिया, नैनो यूरिया का उपयोग कर न केवल उत्पादन में बढ़ोतरी की जाएगी, बल्कि जमीन की उर्वरता शक्ति कायम रहेगी। आपको बता दें कि उन्नत खेती के लिए बरहागोड़ा में बतौर ट्रायल ड्रोन से नैनो यूरिया के छिड़काव का प्रयोग स्प्रे के माध्यम से किया गया। अपने तरह का यह पहला प्रयोग है, न केवल सफल रहा बल्कि बेहतर परिणाम भी है। इससे अच्छा उत्पादन हो रहा है। हेमंत सोरेन सरकार छोटे उद्यमियों को देगी तेईस करोड़ रुपए। केंद्र और राज्य सरकार के संयुक्त प्रयास से शुरू हो रहे वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट कार्यक्रम के तहत विभिन्न जिलों के लिए चयनित उत्पादों में राज्य सरकार फिलहाल संशोधन के लिए तैयार नहीं है। इस संदर्भ में केंद्रीय मंत्रालय ने कई जिलों में एक जैसे उत्पाद के आधार पर कुछ उत्पादों को बदलने के सुझाव दिए थे। बता दें, मुख्य सचिव की अध्यक्षता में आयोजित हाई पावर कमेटी ने फिलहाल उन्हीं उत्पादों पर फोकस करने का निर्णय लिया है जो पहले से चयनित है और जिनके लिए जिलों में प्रशासनिक तैयारियां पूरी हो चुकी है। एनआईए वेबसाइट पर मारे गए और गिरफ्तार नक्सली भी वांटेड। राष्ट्रीय जांच एजेंसी एनआईए के लिए अब भी मारे गए व गिरफ्तार नक्सली वांटेड बने हुए हैं। यह जानकारी एनआईए की वेबसाइट दे रही है। एनआईए ने जिस प्रशांत बोस उर्फ बूढ़ा को अपने केस आरसी ग्यारह बाईस दो हज़ार सत्रह में फरार घोषित कर रखा है, वह प्रशांत बोस गत वर्ष तेरह नवंबर 2021 को Jharkhand पुलिस के हाथों सरायकेला खरसावां से अपनी पत्नी व चार अन्य सहयोगियों के साथ गिरफ्तार किया गया था। वहीं गत वर्ष 22 नवंबर से ही प्रशांत बोस Ranchi के होटवार स्थित बिरसा मुंडा केंद्रीय कारा में भी बंद है।
लेखा पदाधिकारी नियुक्ति मुख्य परीक्षा 28 और 29 मई को होंगे। Jharkhand लोक सेवा आयोग ने नगर विकास विभाग में लेखा पदाधिकारी की नियुक्ति के लिए आयोजित प्रारंभिक परीक्षा का परिणाम पिछले साल 28 मई को ही जारी किया था। इस परीक्षा में सफल एक सौ छियासठ अभ्यर्थी मुख्य परीक्षा का इंतजार कर रहे थे। आयोग ने अब मुख्य परीक्षा आयोजित करने का निर्णय लिया है। आयोग के अनुसार मुख्य परीक्षा 28 और 29 मई को संभावित है। इस परीक्षा के माध्यम से लेखा पदाधिकारियों के कुल एक सौ छियासठ पदों पर नियुक्ति होनी है। सीबीएसई दसवीं बारहवीं परीक्षा पर बड़ा ऐलान जल्द। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड सीबीएसई दसवीं और बारहवीं टर्म टू बोर्ड परीक्षा को लेकर अगले एक से दो दिनों में बड़ा ऐलान हो सकता है। देश भर में कोरोना की चौथी लहर आने के प्रबल संकेतों के बीच टर्म टू परीक्षा के आयोजन पर अनिश्चितता की स्थिति बन गई है, खासकर तब जब बड़ी संख्या में छात्र कोरोना वायरस संक्रमण की चपेट में आ रहे हैं। बता दें, राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली समेत कई शहरों में कोरोना के खौफ से स्कूल खाली हो गए हैं। धान खरीद में एक हजार करोड़ का घोटाला, सीबीआई जांच क्यों नहीं? Jharkhand हाई कोर्ट ने लैप्स पैक्स में धान खरीदारी की राशि में हुए घोटाले के मामले में सुनवाई करते हुए मुख्य सचिव से जवाब मांगा है। अदालत ने मुख्य सचिव से कई सवाल पूछा है। अदालत ने पूछा है कि जब धान खरीदारी में वर्ष 2011, 12, 13 में घोटाला हुआ था तो दो साल बाद 2015 में प्राथमिकी दर्ज करने का आदेश क्यों दिया गया? इसमें देरी क्यों हुई? मामले में किसकी संलिप्तता है? पूरे राज्य में जब एक हजार करोड़ से ज़्यादा का घोटाला हुआ है तो इसकी जांच सीबीआई से क्यों नहीं करा दी गई? झाड़ फूक के चक्कर में तांत्रिक ने जला दिया युवती के हाथ। आधुनिक हो चले इस जमाने में आज भी लोग तांत्रिक के झाड़ फूक के चक्कर में पड़कर जिंदगी तबाह कर लेते हैं। ऐसा ही एक मामला रिम्स में सामने आया है। बता दें, चतरा जिले के संभेर टोला के पिपराडीह निवासी धीरेन गांझू की बिटिया कलावती रिम्स में इलाजरत हैं। धीरेन गांझू ने बताया कि कुछ दिनों पूर्व उनकी बिटिया कलावती बीमार पड़ी तो उनका समुचित इलाज कराया गया, लेकिन डॉक्टरी दवा का असर होता न देख उन्हें झाड़ फूक का सहारा लेना उचित समझा। इसी क्रम में पास के ही एक तांत्रिक को वाहिद ने उसे ठीक कर लेने का दावा किया, जिसके बाद उक्त तांत्रिक ने उसे अपने घर पर बुलाया। वहां उसने पूरे तामझाम के साथ उक्त लड़की का इलाज करना शुरू कर दिया। मैग्सेसे पुरस्कार विजेता डॉक्टर राजेंद्र सिंह ने दिए पांच टिप्स। डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी विश्वविद्यालय Ranchi के राजनीति विज्ञान विभाग में कुलपति डॉक्टर नितिन मदन कुलकर्णी के दिशा निर्देश पर आज़ादी के अमृत महोत्सव पर सेमिनार सह कार्यशाला का आयोजन किया गया, जिसमें शामिल होने पहुंचे थे देश के जल पुरुष के नाम से विख्यात और मैग्सेसे पुरस्कार विजेता तरुण भारत संघ के संस्थापक डॉक्टर राजेंद्र सिंह। विश्वविद्यालय के सभागार में बेहद उत्साह और उमंग के साथ जल पुरुष छात्र छात्राओं से जल व मृदा संरक्षण को लेकर रूबरू हुए।
Ranchi स्मार्ट सिटी को स्मार्ट सिटी लीडरशिप अवार्ड। भारत सरकार के केंद्रीय आवासन एवं शहरी कार्य मंत्रालय ने Ranchi स्मार्ट सिटी को आईएससी अवार्ड के तहत स्मार्ट सिटी लीडरशिप अवार्ड से सम्मानित किया है। केंद्र सरकार के आवासन एवं शहरी कार्य मंत्रालय द्वारा गुजरात के सूरत में 18 से 20 अप्रैल तक आयोजित smart city smart urbanisation conclave में Ranchi को इस सम्मान से सम्मानित किया गया। बिजली से जुड़ी समस्या के लिए व्हाट्सएप नंबर जारी। बिजली विभाग की ओर से Ranchi आपूर्ति क्षेत्र के लिए व्हाट्सएप हेल्पलाइन नंबर जारी की गई है। इस हेल्पलाइन नंबर पर पावर कट हो, ट्रांसफार्मर जल जाए, ट्रांसफार्मर का फ्यूज उड़ जाए, वोल्टेज फ्लक्चुएट करे या कोई भी समस्या हो तो व्हाट्सएप नंबर चौरानबे इकतीस तेरह छप्पन बयासी पर सूचना दी जा सकती है। बता दें, Jharkhand बिजली वितरण निगम लिमिटेड के विद्युत आपूर्ति क्षेत्र Ranchi के महाप्रबंधक की ओर से व्हाट्सएप नंबर जारी की गई है। Jharkhand पंचायत चुनाव में चुनाव चिन्ह जारी। Jharkhand में त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव के पहले चरण की नामांकन प्रक्रिया शुरू हो गई है। तेईस अप्रैल दिन के तीन बजे तक नामांकन होगा। 25 से 26 अप्रैल को नामांकन पत्रों की जांच और 27 से 28 अप्रैल को नाम वापसी की तिथि निर्धारित है। वहीं 29 अप्रैल को प्रत्याशियों के बीच चुनाव चिन्ह आवंटित किए जाएंगे। बता दें, चुनाव आयोग की ओर से पंचायत चुनाव के लिए जो सिंबल तय किया गया है उसके अनुसार कोई प्रत्याशी सीसीटीवी से वोटरों पर नजर रखेगा तो कोई कारपेट बिछाएगा, वहीं कोई बांसुरी बजाएगा तो कोई फुटबॉल खेलते और बल्लेबाजी करते नजर आएंगे। Jharkhand को बिजली चाहिए तो देना होगा पैसा। Jharkhand सरकार को बिजली चाहिए तो पैसा देना होगा। राज्य सरकार पैसा दे और बिजली ले। यदि Jharkhand सरकार पर्याप्त बिजली नहीं दे पा रही है तो यह उसकी विफलता है। केंद्र सरकार किसी भी राज्य के साथ भेदभाव नहीं कर रही है। यह बात केंद्रीय ऊर्जा राज्य मंत्री कृष्णपाल गुर्जर ने कहा। उन्होंने दावा किया कि देश में बिजली की कोई कमी नहीं है। Jharkhand में कहीं धूल भरी आंधी तो कहीं बूंदाबांदी बारिश। Jharkhand में भीषण गर्मी के बीच मंगलवार को मौसम में कई तरह से बदलाव हुए। वायु के दबाव में गर्मी की वजह से अंतर होने से कई इलाकों में 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से आंधी चली और कुछ जगहों पर तेज हवा का बहाव होता रहा। वहीं Jharkhand में साइक्लोनिक सर्कुलेशन बनने और इसी से जुड़े टर्फ लाइन के पश्चिमी आसाम तक कायम रहने से पूर्वी भाग में संताल परगना और कोल्हान प्रमंडल में कुछ जगहों पर बूंदाबांदी और हल्के से मध्य दर्ज की बारिश हुई। इस दौरान मेघगर्ज और वज्रपात भी हुए। 25 लाख कमाने के चक्कर में गंवा दिए तीन लाख रुपए। अपराध अनुसंधान विभाग के अधीन संचालित साइबर अपराध थाने ने चतरा जिले से दो साइबर अपराधियों को गिरफ्तार किया है। बता दें, उन पर Ranchi की एक महिला से 25 लाख रुपए की लॉटरी निकालने का झांसा देकर तीन लाख पैंतालीस हजार रुपये ठगने का आरोप है। उनके पास से पुलिस ने तीन मोबाइल व छह एटीएम कार्ड भी बरामद किए हैं। उनके पास से ठगी के एक भी रुपए बरामद नहीं हो सके हैं।
धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.